नमस्कार दोस्तों, जैसा आपको ध्यान है कि ऐसे असेसी सर जिनके ऊपर टैक्स ऑडिट अथवा अन्य कोई ऑडिट एप्लीकेबल नहीं है, उनके लिए असेसमेंट ईयर 2020-21 यानी फाइनेंशियल ईयर 2019-20 की due date of filing ITR जो सरकार ने 31 दिसंबर तक बढ़ाई थी, वो नेचुरली अब क्लोज टू एक्सपायरी है। तो बहुत सारी मार्केट में ऐसी खलबली है सर कि क्या ये ड्यू डेट बढ़नी चाहिए, बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। तो इसी प्रश्न का उत्तर जानने के लिए मैं आज की ये वीडियो लेकर के आपके समक्ष हाजिर हो रहा हूं। तो दोस्तों, जो भी मैं बात यहां पर कर रहा हूं वो मेरी व्यक्तिगत राय है या मेरा प्रोफेशनल अनुभव आप कह सकते हैं कि मैं ये मानता हूं कि वर्तमान कोविड नाइन्टीन की परिस्थितियों के मद्देनज़र निश्चित रूप से बहुत सारे असेसीज अपने डेटा का कंपाइलेशन करने में बहुत हद तक फॉर्म 16 में भी कहीं पर डिले हुए होंगे, बहुत हद तक बुक्स ऑफ अकाउंट डॉक्यूमेंट को समराइज करना, या आज भी सर बहुत सारे स्टेट्स में कहीं ना कहीं ऐसी परिस्थितियां चल रही हैं जिनमें पार्शियल लॉकडाउन्स की वजह से लोग अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपर कलेक्ट नहीं कर पाए या अपने चार्टर अकाउंटेंट से, अपने कंसल्टेंट से संपर्क करके अपनी रिटर्न फाइनल करने की पोजीशन में अभी तक नहीं आ पाए। इस वीडियो से मैं ये गारंटी तो नहीं दे सकता सर कि भारत सरकार ड्यू डेट 31 दिसंबर से बढ़ा देगी, लेकिन मेरी ऐसी अपेक्षा है, मेरे भी इस पर्टिकुलर वीडियो के थ्रू भारत सरकार से एक निवेदन है कि सर जो वर्तमान परिस्थितियां हैं, जो प्रेजेंट कंडीशंस हैं, उसके अंदर बहुत लाजमी है कि भारत सरकार को ड्यू डेट 31 दिसंबर से बढ़ानी चाहिए। लेकिन अगर नहीं बढ़ती सर तो नेचुरली मैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकता। पर मैं ये वीडियो सर आपके समक्ष इसलिए रख रहा हूं कि कहीं ना कहीं जन समर्थन भी धीरे धीरे इन चीज़ों को सरकार की ओर आगे बढ़ाता है। जब प्रोफेशनल्स या जो सब्जेक्ट को समझने वाले लोग इस प्रकार से अपनी बात को कहीं ना कहीं किसी प्लेटफॉर्म पर रखते हैं तो भारत सरकार को भी सर जनता जनार्दन की ये जो बात मैं पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं इस वीडियो से पहुंचेगी। और मुझे पूरी उम्मीद है सर कि ये ड्यू डेट जो 31 दिसंबर नॉर्मल असेसीज के केस में है वो बढ़नी चाहिए। लेकिन मैं पुनः आपको ये कहूँगा सर कि आप अपनी तैयारी रखिए, जहां तक संभव हो आप अपनी रिटर्न को 31 दिसंबर तक भरवाएं। यदि किसी वजह तक से नहीं बढ़ पाती है ड्यू डेट की, तो ऐसी परिस्थिति में सर मैं उन लोगों को निश्चिंत कर सकता हूं जिनकी total income, gross total income, rather total income की जगह मैं gross total income word use करूंगा सर, जिन असेसीज की ग्रॉस टोटल इनकम 2.5 लाख रुपए तक है एज एन इंडिविजुअल, उनको अगर 31 दिसंबर ड्यू डेट निकल भी जाए तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। वो डिलेड रिटर्न भी फाइल करेंगे सर तो भी उनको किसी प्रकार की पेनल्टी नहीं लगेगी। ठीक है, तो मैं फिर सर ये बात अपनी रखता हूं यहां पर कि मेरी ओपिनियन है कि डेट बढ़नी चाहिए। इस वीडियो के थ्रू मैं भी ये रिक्वेस्ट भारत सरकार से करता हूं कि जनता जनार्दन के बेनिफिट में ये ड्यू डेट बढ़ाई जाए। और अगर ये ड्यू डेट नहीं बढ़ती सर तो नेचुरली उस परिस्थिति में सर असेसीज एट लार्ज को पेनल्टी कॉन्सिक्वेंसेज, जिसको आजकल नया नाम दे दिया गया है लॉ में फीस, है ना, वो भी एक तरीके का चतुर प्रोविजन है सर, मैं ये बोलूंगा वो लागू है, उसका सामना करना पड़ सकता है। तो let's hope for the best कि ये ड्यू डेट बढ़े और जितने भी दिन सर हमारे पास में बचे हैं इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर के लिए रिटर्न भरने के लिए से इकतीस दिसंबर तक आप कोशिश करें, अगर आप अपनी रिटर्न भर पाएं तो बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों, यद्यपि मैं अपनी वीडियोस के थ्रू कुछ सलाह आप तक पहुंचाता रहता हूं, पर आज की वीडियो के थ्रू मैंने आप तक अपनी राय ये पहुंचाई है या मेरा निवेदन भी पहुंचाया है कि भारत सरकार हम सब की आवाज़ को सुन करके कहीं ना कहीं ड्यू डेट बढ़ाने की ओर प्रवृत्त हो और टाइमली सर ड्यू डेट बढ़ाया जाना बहुत ज़रूरी है ताकि मार्केट में जो हड़बड़ी बन जाती है वो हड़बड़ी रोकी जा सके और उस हड़बड़ी में बहुत सारे लोग परेशान होते हैं। कहीं ना कहीं भारत सरकार को ये बात भी समझनी चाहिए। तो आज की वीडियो में मैं बस इतनी ही बात आपके सामने रखूंगा सर। जल्दी ही मिलते हैं एक नए इनकम टैक्स अपडेट के साथ। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।